प्रेमी सज्मों बहुत संदेला एक बात होगी मौका होकाव की जब वो सौधागार भटियारी की सरहा में रानी अम्पली को देख लेता है पर रानी अम्पली को भटियारी से खरीब लेता है कुछ पैसों का लालस देके और भटियारी रानी अम्पली को आदेश देती है कि सोदागर की जहाज पे खाना लेकर जाना होगा प्रिनी सजमा जाब रानी अपली सोदागर की जहाज पे खाना लेकर के पहुचती है तो उसके तेवर पहचान जाती है किस प्रिकार से समझाने लगती है कि सोदागर मैं एक पतिवरता इस्तरी हूँ और आप मुझे छेड़ रहे हो ये आपके अच्छी बात नहीं है एक पतिवर्ता इस्त्री को छेड़ना अच्छी बात नहीं होती आई ये किस प्रिकार से सौधागर को समझाती है क्या केल लगी सुनिएगा हेर हट पपी तैमान परे हेर हट पपी तैमान परे मेरे हाथ लगावे मत ना और कहने लगी क्या हेर में पतिवर्ता पीर मेरा दू दर्म निगावे मत ना दर्म निगावे मत ना हेर में हट पापी तैमान परे लगावे मत ना हाद लगावे मत ना में पतिवर्ता ना ही मेरा दू दर्म निगावे मत ना दर्म निगावे मत ना कि और पहली बात में उस सीतां के बारे में समझाने लगी कहने लगी कि सोदाकर उस रावड ने वह रावड भी उस जानकी को हरन करके लेके गया था अपनी बहु बनानी चाहता था लेकिन उसका सपना भी पूरा नहीं हो पाया पहली बात में क्यों करके कहले लगी वह लो इक लीवन मैं देख जानकी रावड ने चाहता थाई राम चंत्र को धोका आते क्या गोमारी इसका साई गोमारी पजाई थेरा हनुमान ने उसकी लंका हनुमान ने उसकी लंका शाके ठोक जलाई खोज मिटा किया फिला भड़ता वो बचा नहीं अन्याई बचा नहीं अन्याई मेरा सीथना जान मने तू पाप्ती हो ओ ओ ओ ओ सीथना जान मने तू पापी सीथना जाना जागा वे बते ना ने पती वाय थावियु मेरा तू जायो मेरी जाओ बते ना जायो मेरी जाओ बते ना Oh my God! Aha प्रेमी सिजना दूसरी बांद में उस द्रोक्ते के वारे में समझाने लगी, कहने लगी कि सौदागर उस की चेक में भी उस द्रोक्ती पे गलत निखा डिकाई थी लेकिन उसका अर्मान भी पूरा नहीं हो पाया क्यों करके कह लगी दूसरी बात में मेरा पांचाली ने रख पांचाली न की जगने रे पांचाली न की जगने ताहू धिंता न करके भर में रखनी जहावे था उसे पाप का बाड़ करके ये वह अपने घर बुलाई थीरे अपने घरा बुलाई थीरा मतिला का बहान करके हात पकड़ लिया सरमाया न कुल के लाणा करके दुल के लाणा करके ये रभीमसेद ने खोज मिटा थीया भीमसेद ने खोज मिटा थीया वा तंत वणा अबर मतिला अपने घर बुलाई थीया तरो ने खोज मिटा थीया अबर मतिला तरो तरो ने खोज मिटा थीया आप खोज मिटा थीया अबर मतिला और प्रेमी सिस्वा समझाने लगी, कहने लगी कि हर इंसान ये चुहता है कि हम अपने पहन वेटियों को सम्मान दिला सके चिंचत दिला सके लेकिन उसका ये वर्ज भी बनता है कि उसको ये हग बनता है कि उसे दूसरों की पहन वेटियों को भी सम्मान देना चाहिए तीसरी वाद मेन्यू करके एक लगी मलाओ कि अधियों पांसो रुपे मानों की गौसाना की कमेंटी के तरफ से आसिरवाद के रूप में हमारी टीम को दिये जा रहे हैं हम हों पूरी समीति का तहीं दिल से धन्यवाद करते हैं और आईए क्या बताराएं एक लगी मलाओ तेर अहर मानस कोट ... हर मानस को धाने भरमका हर मानस को ध्यार्य धर्मका हर तम रखना चहिए खोटी नजर का कैर वीर को पोन्या था दिना चेहिए एवर अपनी की जुआ राखी भी आपको धकना चेहिए पवर की तरिया जग है जग है का रसना चेहिए तरिया जग है का रसना चेहिए एवर अपत्वर्ता के पापसाप में तू का बढ़ावे बतिना में पतिवर्ता दीरे मेरा तू रे करम नीदावे बतिना तरिया जग है का रसना चेहिए का रसना चेहिए अगर है पर फार को अगर्व साथियों आदर ने विकास जैन जी आनाब जी रभीन दर्शोकीट्र तरउम जी और आमट जी अगर मेरी आवास सुने हैं तो मंद पा जाएंगे इस गाने के बाद और भूपेंदर सेक्टरी जी इन सभी का स्वावत करेंगे इन सभी का स्वावत करेंगे इस गाने के बाद और आए क्या है ग्यार निगाया जिस जिसने इस रूप हुसन के उपरे जिसने काभू नहीं किया इस पापी मन के उपरे ये रसर पापा की धरी जिसने गोड़े फीर के दन के उपरे भो केते परवाद चले गए जोरू और धन के उपरे जोरू और धन के उपरे ये राम रतन गंगा में नहाले लाम रतन गंगा में खाले नारे में नारे मतिना ने पदिवर्का भी मेरा दू चर्म दिगावे मतिना ये रहत पापी बैपान परे गरत आत जाले मतिना ने पदिवर्का भी मेरा दू चर्म दिगावे मतिना जार अपने कावे मतिना वह दो काप रहत जाले मतिना अनला।